स्टाप्लिस की सीरर संजीवनी में विस्टर वर्दान डॉक्टर सिट को एक इर्रिस्पॉंसिबल डॉक्टर साबित करना चाहते हैं और इसमें उनका साथ दे रही है डॉक्टर आशा लेकिन अब जब डॉक्टर इशानी को शक हो ही गया है कि कहीं ना कहीं इस सब के पीछे आशा का हाथ है तो वो हर मुमकिन कोशिश कर रही है सिट को आशा के ट्राप में पढ़ने से रोकने के लिए अपकमिंग एपिसोड में डॉक्टर सिट को एक माइनर सरजरी परफॉर्म करने का मौका मिल जाता है लेकिन इशानी इंसिस्ट करती है कि सिट वो सरजरी ना करे लेकिन सिट इशानी की नहीं सुनता और अपरेशन थेटर के लिए निकल जाता है इस दोरान इशानी आशा को कंफरिंट करती है और दोनों के बीच काफी लंबी बहस और ताना सेशन होता है जिसके अंत में इशानी आशा से प्रॉमिस करती है कि वो हमेशा सिट को बचाएगी इशानी जब OT पहुचती है तो डॉक्टर सिट को बेहुशी की हालत में पाती है और उससे यकीन हो जाता है कि सिट को एक बर फिर जान बूझ कर टागिट किया गया है इशानी डॉक्टर राहिल की हेल्प से सिट का बलड टेस्ट करती है आशा को जब ये पता चलता है कि सिट का बलड टेस्ट कराया जा रहा है तो वो टेस्ट रिजल्स कलेक्ट करने लाब पहुच जाती है लेकिन तब तक इशानी और सिट वहाँ पहुच कर टेस्ट रिपोर्ट पढ़ रहे होंगे कि सिट और इशानी इस डेफिनिट कंक्लूजिन पर पहुच पाएंगे कि कोई ये सब जान बुच कर कर रहा है वर ये तो हुई शो की बात लेकिन तेलिविजिन दिनिया के लेटिस्ट अपडेट्स, न्यूस और गॉसिप्स के लिए हमारे चानल को ज़रू सब्सक्राइब करें